नमस्कार आप सबका मुद्धू की रिसोय में स्वावत है आज बुल की रिसोय में इमाची रेस्पी कॉरी वाला कद्दू बनाने जा रहे हैं कद्दू भी रखने वाली स्मागरी है, आदा किलो कद्दू ले लिया है, उसको छील के दू के अच्छे से तुक्रों में काट लेना है, एक कटोरी दही, एक चमच सर्सोका पाउडर जिसे और ही कहते हैं, तीन सुकी सागुत लालमिश जिसको टुक्रे कर ली है, एक चमच दहीया पाउडर, आदा चमच हल्दी पाउडर, आदा चमच लालमिश पाउडर, नमक स्वाद नुसार, आदे से भी कम चमच करमसाला, और एक चमच पंच पूरन, और पनाने के लिए सर्सोका पेल, पंच पूरन जो होता है, बजार में भी असानी से लिल जाता है, आप चाहे तो घर पे बिना सकते हैं, जिसने जीरा, मीठी सोंक, सर्सो के दाने, कलोंजी और मेखी होती है, इन सब को मिला के पंच पूरन बनता है, तो हम बनाना सूर करते हैं, यह पूम कर दी है, कड़ाई तेल डाल देंगे, तेल को अच्छे से गरम होने देना है, तेल गरम हो चुका है, आज को कम कर देंगे हम, तुकी साबट लाव मिचा लेंगे, तेल के पांच पूरन डाल देंगे, ती सेकंड तक गूलना है यानि आदा मिनित आदा मिनित हो चुका है अब इसलिए हमने पड़ावा पड़ू राल देंगे अबसके यादपर तक बाल देंगा यह मुहाँान है युष introduction एम सेकंड est उमारे तका उच उरने ीज़ूुका सत्बस्धू और में भूच़ है और देंगे लगके उाने पड़ electromagnो मिनित भाल गरी सो kangam-जीज़ू जबनी हम पढ़र.. इसलादी दार कि पूंगे थी हुत हुरदें डिनेमी जाँ सबनी हम गहां डओत High इसको हमने धखके रख देना है जब तक पकाना है जब तक ये नरम नहीं हो जाता वीच वीच में हमने एक से दो मिट के अंतराल में हमने इसको हिलाना है कर दो को जाना है को जाना है को जाता नरम हो चुका है अब इसको हमने पूरा सा मैश कर देना है जादा मैश नहीं करेंगे कर देंगे तो हमने आदा मिरे तब चलाना है यानि ती सेकेंड हो चुके है अब जैस पन कर देंगे कर दो को पुरी तरह से ठंड़ा होने देना है तो हमने ने दई और औरि यानि कि सरसो के दाना जो पीशा हूआ है पाऊडर उसको हमने मिला के फिर डालना है करदम कर में डालेंगे और अक लिए से खड़व हो जाता है कद्दू ठंडा हो चुका है अब इसमें हमने पॉरी वाला दही डालना है तो इसके हमने एक बड़तन लेना है इसमें हम दही डाल देंगे और पीसा हुआ और यानि सरसो के दानों का पाउडर इसमें अच्छी सो मिलाना है और कद्दू में डाल देंगे नामने इसको अच्छी से लिला लेना है और यह वाले कद्दू की सब्जी बन के त्यार है अब इसे हम सर्फ करेंगे हिमाची रेस्पी औरिवला कद्दू बन के फ्यार है और इसे आप घर भी ज़रूर बनाए और इसे आप रोटी परांठा फूरी के साथ भी खासकते हैं यदि मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले साथी नोटिफि वीडियो है आप तक पहले पहुंँ सकें हिन्यवाद